All right, hi everyone, आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मैं बहुत ही ज़्यादा सीरियसनेस के साथ बना रहा हूँ। लगभग मैं मेरा फिफ्थ टेक है, ठीक है। इससे पहले चार बार रिकॉर्ड कर चुका हूँ, पर मुझे लगा कि मैंने आपको बहुत ज़्यादा कंफ्यूज कर दिया होगा, वापस से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो ये वीडियो में मैं जो भी टिप बताऊँगा वो सारे टिप्स बहुत ही ध्यान से देखना, आपका शायद से GATE exam में रैंक आ सकता है, ठीक है। आपको अभी मन नहीं कर रहा है रिवीजन का, मैं समझ पा रहा हूँ, पर एक बात अपने दिमाग में फिट कर लो, मन को फॉलो करके रैंकर नहीं बनते, डिसिप्लिन को फॉलो करके रैंकर बनते हैं। आपका मन करेगा किसी लड़की के साथ बात करने का, आपका मन करेगा आ, किसी पार्टी में जाने का, आपका मन करेगा अलग-अलग कुछ भी नॉनसेंस एक्टिविटी करने का, पर वो एक्टिविटीज़ फॉलो करके आप टॉपर नहीं बन सकते। जो आपका पढ़ाई है, जो आप डिसिप्लिन सेट किए हो अपने लिए, वही करके आपका रैंक आ सकता है। भाग मिल्खा भाग मूवी में बताया गया है किस तरह से डिसिप्लिन में आने के बाद वो फाइनल रेस जीतता है। जब भी वो डिसिप्लिन में नहीं होता, अलग-अलग लड़कियों के चक्कर में रहता है, तब वो नहीं जीत पाता रेस। तो सेम हमारे इस कंपटीशन में भी हमें अप्लाई करना है। मैं आपको एग्जैक्ट तरीका बताऊंगा कि आपको किस तरह से रिवीजन करना चाहिए इस दिसंबर के मंथ में, इस जनवरी के मंथ में। देखो, बहुत लोग के पास शॉर्ट नोट्स होंगे, आ, वो लोग को भी मैं तरीका बताता हूँ, पर जिन्होंने भी शॉर्ट नोट्स अभी तक नहीं बनाए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपके एक मेन नोट्स हैं। अभी के रिवीजन में क्या करना होता है, सिर्फ कॉन्सेप्ट REVISE करना होता है। कुछ पेज फोल्ड किए होंगे क्वेश्चंस वाले, वो वाले क्वेश्चन सिर्फ मैं सॉल्व करूंगा। कुछ स्टार मार्क्स क्वेश्चंस मैं सॉल्व करूंगा जो मैंने स्टार मार्क्स किए होंगे। Star marks questions, page fold question same ही है, ठीक है। मतलब सिर्फ कॉन्सेप्ट REVISE करना है और स्टार मार्क क्वेश्चन REVISE करना है। सारे क्वेश्चंस मैं REVISE नहीं करूंगा, मेरे पास उतना टाइम ही नहीं है। तो अभी आपको मेन नोट्स लेके अगर आप बैठना नहीं चाहते हो तो आप कैसे REVISE कर सकते हो, मैं आपको बताता हूँ। आपके एक सब्जेक्ट में जितने भी टॉपिक्स हैं, ठीक है, सिलेबस में सारे टॉपिक्स ऐसे ब्रीफ वे में दिए गए हैं। हर हर टॉपिक का मल्टीपल स्प्लिट भी हो सकता है, हर टॉपिक में मल्टीपल सब टॉपिक भी हो सकते हैं। तो वो मेन नोट्स में एक के बाद एक के बाद एक पढ़ाए गए हैं। तो वो सारे टॉपिक्स के नाम एक पेज में लिख के रख दो, ठीक है। एक पेज में उसी सीक्वेंस में लिख के रखो जिस सीक्वेंस में आपके मेन नोट्स में पढ़ाए गए थे। तो ये होने के बाद आप जब भी वो सब्जेक्ट REVISE करना चाहते हो, वो सिर्फ वो पेज लेके बैठो, ऐसा आप बाजू वाले टेबल में रख दो और एक नया ब्लैंक पेजेस का बंडल अपने पास रखना। वो टॉपिक का नाम देखो और खुद से वो कॉन्सेप्ट रिकॉल करो, उसका फॉर्मूला रिकॉल करो। सेकंड टॉपिक का नाम पढ़ो, खुद से कॉन्सेप्ट रिकॉल करो, उस टॉपिक का फॉर्मूला रिकॉल करो, लिखो पेपर में। इस तरह से आप पूरा सब्जेक्ट बिना देखे REVISE कर सकते हो मेन नोट से, सिर्फ वो टॉपिक का नाम पढ़ के।
हो सकता है कि आप टॉपिक का नाम पढ़ो, कॉन्सेप्ट तो रिकॉल कर लिया, फॉर्मूला याद नहीं आ रहा है, तब मेन नोट्स उठाओ। ऐसे आप अगर हर सब्जेक्ट REVISE करोगे, आगे ऐसा टाइम आएगा कि आप सिर्फ ब्लैंक पेजेस लेके बैठोगे, वो टॉपिक के नाम की भी जरूरत नहीं होगी, क्योंकि आपको पूरा सब्जेक्ट विजुअलाइज हो गया कि किस ऑर्डर में एक के बाद एक सब्जेक्ट टॉपिक्स बिल्ड हुए थे एक के ऊपर एक। जो इस तरह से रिवीजन करेगा ना, जिसे पता है कि कौन से टॉपिक के बाद कौन सा टॉपिक पढ़ाया था, कौन से टॉपिक के बाद कौन सा टॉपिक पढ़ाया था, वो पूरा सब्जेक्ट में अंडरस्टैंडिंग बना पाया है। तो जब भी दो तीन टॉपिक्स मिलके क्वेश्चन सेट होगा, उसका दिमाग तुरंत चलेगा GATE exam में। मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप बता रहा हूँ, मेन नोट से ऐसे स्कैन करने से, गो थ्रू करने से कुछ होगा नहीं। टॉपिक के नाम लिखो और उसे ब्लैंक पेजेस में खुद से रिकॉल करने की कोशिश करो। नहीं, नहीं याद आ रहे हैं, मेन नोट्स देखो, पहली बार नहीं याद आएंगे, दूसरी बार याद नहीं आएंगे, तीसरी बार पक्का याद आएंगे। ऐसा टाइम आएगा कि बिना उस टॉपिक के लिस्ट के आप रिवीजन कर पाओगे। जिसके पास शॉर्ट नोट्स पहले से बने हुए हैं उसको तो पहले से टॉपिक्स उसी लिस्ट में आ, लिखे गए हैं। बस आप आ, शायद से आपको थोड़ा हाथ, हाथ रखना होगा वहां पे और अपना खुद से फॉर्मूला लिखने की कोशिश करनी होगी ब्लैंक पेपर पे। इस तरह से एक्चुअली मेरा दोस्त रिवीजन करता था, मेहताब नाम का, और वो बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड इंसान था। उसने जे डबल ई में भी बहुत अच्छा रैंक निकाला था, ठीक है। मैं उसका एक सजेशन आपको दे रहा हूँ जो मैंने भी खुद उस टाइम पे अप्लाई नहीं किया था, पर लास्ट चारों सालों में मैंने लोगों को यही सजेशन किया है। इस तरह से रिवीजन करते हैं, बिना मेन नोट्स देखे आपको चीज़ें दिखाई देनी चाहिए, एक के बाद एक टॉपिक कैसे बनाए गए थे, एक पूरा सब्जेक्ट कैसे कंप्लीट किया था। जो इस तरह से रिवीजन कर रहा है वो पूरे सब्जेक्ट में अंडरस्टैंडिंग बना रहा है, ठीक है। और जब भी फेब्रुआरी का GATE exam का दिन आएगा ना, और अगर आप एक सब्जेक्ट दो बार भी REVISE किए हो तो इतना गड्डी तैयार हो जाएगा वो रफ पेजेस का, जो वो रफ पेजेस देखकर आपको मोटिवेशन आएगा कि आपने इतना मेहनत किया है अपने रिवीजन पे, आप कैसे चीज़ें भूल सकते हो। हम भूल, हमारा कॉन्फिडेंस लो क्यों होता है? क्योंकि हमें लगता है कि हमने, हमने कुछ ज़्यादा मेहनत नहीं की है, हमें अपनी मेहनत दिखाई नहीं देती, हमें सिर्फ अपने नेगेटिव फैक्टर्स दिखाई देते हैं कि हम GATE exam क्यों नहीं क्रैक कर सकते। तो हम वो फैक्टर्स क्रिएट कर रहे हैं ब्लैंक पेजेस के हेल्प से। ये पेजेस का ब-, बंडल मुझे GATE exam से पहले दिखाएगा कि भाई तूने इतनी मेहनत की है तो कैसे ही फेल हो सकता है, ठीक है। तो ये मेरा कुछ आपके लिए सजेशन था। मन को फॉलो मत करो, डिसिप्लिन को फॉलो करो। और दूसरा चीज़, बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं हमेशा, सर मेरे साथ वालों ने तो टीसीएस का नौकरी ले लिया, वो ये इंटर्नशिप ले रहे हैं, वो ये जॉब कर रहे हैं, मैं तो GATE exam का preparation कर रहा हूँ, मुझे तो पता भी नहीं है कि GATE exam में मैं सक्सेसफुल होगा कि नहीं।
सबसे पहले एक चीज़ अपने दिमाग में रिकॉल करो, आपने gate exam का preparation करने का स्टेप क्यों लिया था? सबसे पहले आपने इसलिए स्टेप लिया था क्योंकि आप उस जॉब को इतना इंपॉर्टेंट नहीं समझते हो। तो आज अचानक से वो इंपॉर्टेंट क्यों बन गया है? अपने आप से क्वेश्चन करो। वो आपके लिए इंपॉर्टेंट था ही नहीं प्लेसमेंट, इसलिए आपने gate exam का preparation चुना। आपको एक बड़ी अपॉर्चुनिटी दिखाई दी। जब जब आप बड़े अपॉर्चुनिटी को एम बनाए हो अपना, तो क्यों किसी के टीसीएस के या फिर इन्फोसिस के सर्विस बेस्ड जॉब से आपको डीमोटिवेट होना है? ठीक है, आप आईआईटीज एम कर रहे हो, आईआईटीज में जाके आपका बहुत अच्छा प्लेसमेंट लगेगा। और तीसरा चीज़, सेम चीज़ एग्ज़ाम और gate exam के रेस्पेक्ट में भी है, सेमेस्टर एग्जाम और gate exam के रेस्पेक्ट में। कुछ लोगों का सेमेस्टर एग्जाम आ रहा है पास, तो वो लोग क्या सोच रहे हैं कि आ, मैं सेमेस्टर एग्जाम की preparation नहीं करूंगा, gate exam का preparation करूंगा, कि मैं gate exam के लिए बहुत सीरियस हूँ। कि एक इमरजेंसी क्रिएट हो गई है अब सेमेस्टर एग्जाम की, तो वो प्रेशर वो हैंडल नहीं कर सकते, तो वो किसी तरह से उसे टालना चाहते हैं। ठीक है, मैं आपको बता रहा हूँ, यही हॉनेस्ट ये चीज़ है। Gate exam के बाद जैसे gate exam नज़दीक आता है ना, लोग बताते हैं कि मैं अगले साल की preparation करूंगा, अगले साल फाड़ूंगा मैं, अगले साल मेरा बहुत ही अच्छा रैंक आएगा, मैं अभी से उसका preparation स्टार्ट करता हूँ। हमेशा हम जो बहुत दूर वाला गोल है ना, उसकी preparation करने में ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं, क्योंकि उसका डर अभी तक पैदा नहीं हुआ है। ठीक है, तो कभी ना कभी वो भी आएगा, कभी ना कभी नेक्स्ट gate exam भी आएगा। तो अगले अगले टारगेट सेट करने से अच्छा है कि अभी सेमेस्टर एग्जाम अच्छे से कर लो, तब सिर्फ रिविजन पे फोकस करना आपने जो भी सब्जेक्ट्स हो चुके हैं। जैसे सेमेस्टर एग्जाम खत्म हो जाता है, वापस से gate exam का preparation कंटिन्यू करना। ठीक है, इस एग्जाम में उसका रैंक नहीं आता जो बहुत कुछ कर रहा है, उसका रैंक आता है जो बहुत कम चीज़ें भी कर रहा है पर वो बहुत अच्छी तरीके से कर रहा है। ठीक है, तो gate 2024 का preparation करना चाहते हो आप में से कुछ लोग, इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल, इंस्ट्रूमेंटेशन, सीएससी, ये चार ब्रांचेस के स्टूडेंट्स हो, आप मुझे व्हाट्सएप करो। वन ट्रिपल नाइन मेरी कंसल्टेशन फीस है। सब कुछ वीडियोस यूट्यूब पे अवेलेबल है, सारे लेक्चर्स यूट्यूब पे अवेलेबल है, किसी कोचिंग की ज़रूरत नहीं है। कौन से बुक्स खरीदने हैं तीन, वो मैं आपको बता दूंगा। कौन सी एक टेस्ट सीरीज खरीदनी है वो मैं आपको बता दूंगा। बाकी डाउट आपको जो भी आएगा टेक्निकल, वो हमारे व्हाट्सएप के ग्रुप में अंडर फिफ्टी रैंकर्स हैं, वो आपके डाउट सॉल्व करेंगे। और वो सेम रैंकर्स अभी प्लेस्ड भी हो गए एमटेक में। तो बहुत ही नेक्स्ट लेवल का preparation हो सकता है हमारे कंसल्टेशन में, आप ज्वाइन कर सकते हो। तो इतना ही था इस वीडियो में, हम फिर मिलेंगे किसी वीडियो के साथ। Till then bye.
काला जादू करे मुझ पे और मैं करूँ काला जादू। घाटी से बचाता जब भी लौंडे सब बेकाबू। साथी काला डाकू मैं निशाना साधू। सारी बीटी करूँ बाजू फिर दादू नचवा दूँ। काला जादू करे मुझ पे और मैं करूँ काला जादू। घाटी से बचाता जब भी लौंडे सब बेकाबू। साथी काला डाकू मैं निशाना साधू। सारी बीटी करूँ बाजू फिर दादू नचवा दूँ।